जैहिंद साथियों मैं स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने प्लेटफॉर्म पर यूटूब पर और दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हम लोग मौडन हिस्टी पढ़ रहे हैं इसमें आधुनि भारत के तिहास में हमने काफी कुछ कंप्लीट कर लिया सरसरी निगाह से हमने देखा कि किस तरह यूरोपी कम्पनिया भारत आती हैं वो अपना व्यापार करती हैं वर्चस्प की लड़ाई में किस तरह अंग्रेज जीटते हैं और उन्होंने धीरे-धीरे भारत के राजनेति वियुस्था पे आर्थी वियुस्था एक इस्तरा जो है कब्जा कर लिया और अंत में जो है हमने गवर्णर गवर्णर जनरल और वाय सराय का कारेकाल देखा उसके साथ साथ एतिहासी घटना क्रम को हम क्रम से देखते हुए भारत की आजादी तक हुचे तो यह हमने सरसरी निगास से सारी चीज कंप्लीट कर ली अ हम एक नेट आपी की तरह बढ़ेंगे दोस्तों और शुरू करते हैं थोड़ा सा डीटेल्स में जो है और हम पढ़ेंगे दोस्तों की जब हमने वहां पढ़ा देखा कि जो है भारत में अंग्रेज आये और उन्होंने यहां पर अपना वर्चा स्वस्तापित करने की कोर्स कि भारत पर कपजा करने के साथ इंडिया के बंगाल पर अधिपर्द के साथ जब वह प्लासी युद्ध जीत लेती हैं दोस्तों 1757 और 1764 के बाद जो है प्लासी बगसर का युद्ध जीतने के बाद अंग्रेजिम को जो है यहां पर आर्थे कुरूप से पकड़ बनाने का मौका मिल गया और पुर्हों ने किस तरह आ क्या-क्या अपने हिप में काम किये और भारती व्योस्था को कि सब्सें जकड़ लिया और दोहन किया यहीं चीज हम आज देखेंगे हम देखेंगे कि ब्रिटी सावंत मन ये जो कम्पनी थी इसका जो है क्या फरक पड़ा तर व होगा ब्रिटिश सासन का ब्रिटिश सासन का भारती अर्थ व्योस्था पर प्रभाव किस तरह मुसका प्रभाव पड़ा यहीं क्रम से देखते हो चलेंगे ठीक है महत कों टॉक्षे दोस्तो आईये इस स्पोर्भ करते हैं देखे 17 सजिक की बात है 17 सजी से स्ढài tutorial समझे की कैयाई और भारत में क्या था सबसे बड़ा उतपादक, सबसे बड़ा उतपादक था भारत क्लियर हुआ चलिए यह चीज आपको समझ मां गई यहाँ से क्या क्या ओत्योपिक माल जो है उतपादित होते थे और विदेश़ों में जाते थे दोस्तो सूती वस्त्र जाता था रेश्मी मस्त्र जाता था ठीक है ये जो है कपड़े जाते थे सूती और रेश्मी और क्या जाता था मसाला नील शक्कर और सधिया मसाले यहाँ नील की खेती होती थी नील शक्कर और सधी ये सारी चीजें क्या थी कच्चा माल की विश्व में भारत इसके लिए बहुत प्रिशिद्ध था, ठीक है, सूती, रेस, नीवस्तर, मसाले, नील, शक्कर और और सभी, नील कपड़ों को रंगने के लिए प्रिप्थ होता था, ठीक है, नील जो होता था, ये कपड़ों को रंगने के लिए प्रिप्थ होता था, तो और थिर्ट इसक्There भारत उसी सब्सक्राइब इस सारी चीजें टेस्वार्ट सुर्छ बात समझभाई चलिए आप दोस्तों क्या था यूरोपी लोग ये सारी चीज़े खरीते थे और क्या करते थे बदले में बहमुल धातु को देते थे ये कच्छा माल या दोगित माल विदेशों में जाता था कहा जाता था विदेशों में और विदेशों से क्या आता था महगी महगी धातु में धातु में आती थी जिसमें सोना चांदी ये सब प्रमुक्ता तो अब कच्छे मालका और दोगित मालका निर्यात करके भारत सोने चांदी को इकठा करके बहुत ही सम्रिद देश बन चुगा था भारत सोने की चिडिया ह में तो सी कहा जाता था इस रिल्य ये कारण था दोस्टों विदेशों से क्या आती थी बहुत सारी मघघि मघधी धार्टूं में आती थी सोचैकश द्यूंएid मुगल काल आपको पता है दोस्तों मुगल काल में जब औरंग जेब की मित्यु हो जाती है औरंग जेब तक तो चीजे सब अच्छे से चलती है वो एक तरह से जो है सक्तिसाली शासक था लेकर उसके बार औरंग जेब के बार मुगल बार्शाह औरंग जेब के बार मुगल बा कि मृट्यू के बाद इसके मृट्यू के बाद क्या होता है दोस्तों इसके उत्तरवरती जो मुगरश आसक होते हैं यह क्या करते हैं इनके समय में जो है जो भी यूरूपी, कंपणिया वन चाहिए जब हमने सुरू किया था वाड़े जिक कंपणियों का भारत आगमांत उसमें आप देखा कि किस तरह जो है उन्हों दर्ट पूर्वक उधारता पूर्वक क्या किया उत्तर वर्ती-मुगल-sasak इसके बाद के मुगर्सास को निए क्या किया उन्होंने जो है यूरोपी कम्पणियों के जो भी प्रत्निति अन्को उदारता पूर्वक छूटे देना सुरू कर दिया धीरे धीरे उनको पैस जबाने का मौका देना सुरू कर दिया, ठीक है, तिनोंने क्या किया है, उदारता पूर्वक क्या किया, रियायते दी, ठीक है, या छूर दी, अब इससे नुकसान क्या हुआ दोस्तों, जब आप विदेशी कमपनी को रियायत देंगे, तो उसक्षम है पूजी है, वो सक्षम में कंपोडिशन करने के लिए। जब आप उनको रियायत देंगे तो क्या होगा यहां के जो घरेलू उद्योग है। घरेलू उद्योग। भारत में जोस्तों जो घरेलू उद्योग थे, दस्तकारी का उद्योग था, कुटीर उद्योग था, इनके हितों पे काफी चोट होजी, क्योंकि इनके पास पूजी भी कम थी, और समस्या ये थी कि जो है ये सरवाइब करने की कंडिशन में नहीं थे, तो उत्तरवर्ती सास को, कुमुगल सास को, कि इनको प्रश्य देना चाहिए था, इनको सपोर्ट देना चाहिए था, सबस्टी देनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, इनको बरबाद करने का ही ठेका ले दिया, तो यह जो है, इन्होंने यूरोपी कमपनियों को रि नुक्सान पहुंचा अब इस नुक्सान की मज़द से क्या हुआ दोस्तों घरी लूद्यों चौपट हो गए अर्थिवस्था पे छोट लगी ठीक है आई ये देखते हैं इसके बाद क्या होता है कि यह कन से देखे नुक्सान नगुना इसके बाद क्या प्लासी इस बक्सा यह दोनों में एंग्रेज जीत गए अंग्रेज विजई रहे हैं इसके बाद इन्होंने क्या किया बंगाल पर अधिकार कर लिया ठीक है बंगाल पर अधिकार कर लिया बंगाल पर अधिकार कर लिया बंगाल बहुत ही सम्रित प्रांथ था तो बंगाल पर इन्होंने क्या किया दोस्तों अधिकार कर लिया जिससे क्या हुआ जिससे क्या हुआ जो भार्ति अर्थ्वयोस्था दोस्तों क्या थी? एक तो आत्म निर्भर थी और क्या था? आत्म निर्भर के साथ अर्थ्वयोस्था क्या थी? अधिसेज की स्थीति में थी? कि स्कती में थी एक तो आत्मनिर्भर प्यंदemption आत्म निर्भर थी दूसरी ATHISHYESH ATHISHYESH का मतलब होता है दाथakahे बैलेंस मतलब भारती अथिवत अतनी सम्रिद्र थी कुछ समय तक कि यह आत्मनिर्भर थी थी और इसके पास एक अच्छा खासा जो है मतलब इस्टॉप भी था मतलब विकास करने के लिए इसके पास एक्स्ट्रा जो है पूजी का संचे भी था वो व्योस्था क्या हो गई? किसमें कन्वर्थ हो गई? अउपनिवेशिक अर्थ व्योस्था में बदल गई अंग्रेजों ने उसको अपने हिसाब से दोहन किया और उसको अउपनिवेशिक अर्थ व्योस्था में बदल दिया बाते समझ में आ रही है ठीक है जब यह जीते अंग्रेज तो उसके बाद क्या हो आपने युद्ध को देखा करम से हर चीज आप देख चुके हैं अब इसको जो है हमें पढ़ना है कलर टॉपिक के लिए तो बंगाल के अधिकार करने के साथ ही साथ उन्होंने उस पे जो है उसका दोभन करना सुर्वकति कैसे आईए हम देखेंगा ही आईए क्या उन्होंने किया अग्रासी और ये प्लासी और बक्सर युद्ध के बाद ही दोस्तों अंग्रेजों का जो है वास्तवी कब्जा होता है भारत की अर्थिवर्स्ता पे अब क्या हुआ प्लासी के यु अंग्रेज क्या करते है अंग्रेज अंग्रेज व्यापारी का करते हैं जीन रस्त्वों का व्यापार उनके लिए प्रतिबंधित था मतलब अब ये क्या कर गए? इंडरी मार गए मतलब बंगाल का एक अपना व्यापार था और सारे राज्यों से अंग्रेजों के लिए कुछ चीज़े प्रतिबंधी थी अंग्रेज व्यापारियों के लिए जैसे नमक, सुपारी, तंबाकू, इनके व्यापार पे प्रतिबंध था लेकिन इसमें भी जो है वो अधिकार कर लिए अंग्रेज व्यापारी क्या किये इसमें भी जो है इसमें भी अधिकार कर लिये मतलब इनके व्यापार पे भी इनका अधिकार हो गया तो कहने का मतलब हावी हो गये ठीक है अब हावी हो जाएंगे तो जाहिल सी बात है जो व्यापारी मुलता है जो व्यापारी बंगाल के व्यापारी है उन पे जो है इस पे अशर पड़ेगा ठीक है अब इसके बात देखिए दोस्तों नुकसान क्या होता है व्यापार तो व्यापार है तो नुकसान क्या होता है ठीक है अब देखिए इसके पहले जो लोग आए अंग्रेजों के पहले जो विचेता आये दोस्तों, उन्होंने क्या किया? वो यहां पर उन्होंने जो है सासन किया, कपजा किया, शासन किया, लेकिन यही में वो रच बसके खुल मिल गए. अंग्रेजों के साथ क्या समस्या थी? अंग्रेज जो है यहां दोहन करते थे और यहां से जो धन जो है वो को दोहन करते थे, वो अपने देश वापस भेजदें दे इंग्लाइट भेजदें दे थे। इससे क्या होता था। हमारा देश का पैसा कहाँ चला जाता था। विधेश में चला जाता था। और वहा की अर्थिऊबस्था मजबूत होती थी değildi, हमारे देश के अर्थिवस्ता कमजोर होती थी इसके पहले कि विजयताओं ने क्या किया था वो धंट और चित करते थे दोभन करते थे लेकिन वो यहीं के अर्थिवस्ता में लगाते थे इसलिए अर्थिवस्ता का बैलेंस बना हुआ था यह अंतर था सबसे बड़ा सब यह था आप समझे आखिर अंग्रेचों ने एसा किया क्यों ब्रिटिस आउप आउप निवस्ता में परिवर्थित किया इन्हों ने भारती अर्थिवस्ता को इन्हों ने क्या किया विज़ His आउप निवेसिक व्यूस्ता में बदल दिया स्था कि भी कह punya शे कर्द्ध्र स्ठमिन होने बदल लिया तीख किया क्यों होने आसायल विशा सिस्के पीछ इंगे सबसे मुख्या था क्या दोस्तों 12 सो उद्धेश था उद्धेश क्या था अगर कहा जाए कि इनका उद्देश क्या था तो जो पहला उद्देश था दोस्तों वह क्या था? अपने उद्योगों के लिए कच्छा माल उपलब्ध करना के लिए कच्छा माल प्राप्त करना पहला उत देश था कि जो है भारती अर्थविस्था का दोहन करके कच्चा माल उपलप्ट किया जाए ताकि हम अपनी अर्थविस्था को मजबूत बना सके और दूसरा काम जब इनके इनके फैक्ट्रीज में या कार खाने में जैसे यहां से कच्चा माल विदेश गया इंग् उची कीमतों पर बेचना भारती बाजार में तैयार उत्पादों को तैयार उत्पादों को क्या करना तैयार उत्पादों को भारती बाजार में भारती बाजार में उची कीमतों पर बेचना पुची कीमतों पर बेचना मतलब आप समझ़िए एक करना क्या है इनको यह यहां से कच्चा माल ससते में कैप्चर कर रहा है खरीद रहा है ले रहा है उसके बाद इसको विदेश बेज रहा है अपनी कमपनीों में अपनी फेक्ट्रिवों में वहाँ पर जो है प्रोडेक्ट बन रहा है फिर जैसे यहाँ से इन्होंने सूपी खरीदा यहाँ से इन्होंने कॉटन खरीदा यहाँ से इन्होंने रेशम लिया और वहाँ पर ले जाके इन्होंने प्रोडेक्ट बनाया कपड़े बनाया और यहाँ से तो उन्होंने बहुत स उपनिवेश कर्थवरस्ता में यहीं दो मुख्यू देशते इनके चलिए ठीक है अब यह बात आपको समझ मां गई किन्हों ने ऐसा किया क्यों आगे बढ़ते हैं दोस्तों आप देखते हैं उपनिवेश्वारत अब देखेंगे कि भारत में ब्रिटिस उपनिवेश्वारत कि उपनिवेश्व का मतलब क्या होता है दोस्तों आमको पता ही उगा उपनिवेश्वारत में दोस्तों और आपनी कि उपनिवेश्वश्वा पर शूटा बैरान्च के से नेंटा व बंचवनरिया थीख है उपनवेस व खोता है चोटा सा हिससा किसी बड़े मिशालदेश का एक चोटा सा इस्सा जिसका वो दोखन कर सेक्व है जो उसके उंडेर मिले हैं तो भारत में बेटिस उपनवेसवान किस तरह काम करता है इसको आपको देखना है ठीक है अब देखिए अब हुआ क्या दोस्तों अब देखिए हुआ क्या पहले क्या होता था प्लासी युद्ध के पहले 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 देख लिए क्या हुआ युद्ध के पहले इसके पहले क्या होता था प्लासी युद्ध के पहल विदेश से सोना चांदी के रूप में बहुत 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 बहु मिलते हैं। यहाँ सपर चीजे खरीद के बाहर भीजी जा रही है, उसका भुकतान यह यहों कैसे करेंगी ? लोग लुझे यहां बाहर से सोना चाला दिया बहमляमी हैं नहीं नहीं करते थे। यहां बंगाल का जो दोहन करते थे, यहां से जो पैसा उनको मिलता था, बहुत सारे तरीकों से कृसी लगान से मिलता था, और भी जो अपने तरीके से वो दोहन करते थे, व्यापार करते थे, उस पैसे से ही वो इसका भुगतान करते थे, मतलग यहीं के अर्थव्योस्था से दोहन की हुए पैसे से वो यहां से खरीदी चीजों का भुगतान कर देते थे इस तरह अर्थवियुस्था डिवलप नहीं मुपा रहे थे और कमजोर होती चलिया रहे थे तो कि बाहर से जब कहीं सोना चाहती आएगा धातुय आएगी तो वो जो है अर्थवियुस्था को बदल गई और यहीं के पैसे से यहीं के दोभन की हुए धन से वो क्रेश चीजों का भुगतान कर देते हैं तो आप पूरी तरह समझ रहे होगे कि किस तरह ब्रुस्था चौपट हो रही है ठीक है अब देखिए संत्रह संत्रह सो संतावन के बाद क्या हुआ यहीं प्लासी द्वारा पाहर निर्यात की गई भारत से निर्यात की गई कमपणी ने उसके बदले में भारत में कुछ भी नहीं लौटाया सारी चीजें जो है एक तरह सिर्फ फ्री में गई अब इसका मतलब यहीं हुआ कि यहां के दोहन की पैसे को यह पे कर देते थे तो कोई मतलब नह सीचु debris क्रिएट होती है ठीक है चलिए यह बात समझ गये कि किस थना भारत वं प्रिटिस उप्रिवेश्वार अपनी जड़ बना रहा है ठीक है इस तरह क्या हुआ दोस्तों भारती माल और संपत्ति का होता रहा कि भारती माल के और संपत्ति का कि प्रफिवर्ष दोहन होता रहा, क्लियर हुआ, इस तरह रत्रश्था देरे देरे कमजोर होती रही, ठीक है, इतनी बात समझ भाई, अब इस स्थिते में क्या हुआ, इंग्लैंड, और अधिक अमीर होता गया, और अधिक अमीर होता गया, भारत और अधिक अधिक गरीर होता गया, भारत का जो किया जा रहा है यहां से, बाहर एक्सपोर्ट किया जा रहा है, उसका पैसा कमपनी नहीं दे रही है, अध्योस्था में कमी तो आएगी ही, और दू दूसरी बात वहां पर पहले तो सस्ते ले जाते थे, बाद में क्या किये, फ्री बे ले जाने लगे, या नाम मात्र का सुल्क, तो आप समझ लीजे, वहां पर अपने अध्योगी करण को मजबूत करते थे, और यही चीज नहीं करते थे, वहां पर जो प्रोडक्ट बनाते थ उसको फिर से यहीं लाके मार्केट में खपाते थे पूचे दामों पे मतलब डबल फायदा ले रहे थे तो इस तरह यह जो है और अधिक अमीर बन रहे थे और भारत बराबर गरीब बनता चला जा रहा था तो यह दोस्तों यह चीज होती चली गई अब क्या हो गया इसी पैस दोस्तों और पूजी धन और पूजी संचे से क्या हुआ जो इन्होंने यहां से पैसा लूटा इस वज़ेसे वहां फ्री में लेकर गए माल लीजे कच्छा माल फ्री में मिल जाया है या भू सस्ते मिल जाय तो आपको प्रोड़क्शन जो है जाहिल से बादा प्रोड़क् मिल गई अनेक अविस्कारों के लिए भी धन चाहिए नए अविस्कारों के लिए मशीनों के लिए वो इनको भारत से मिलने लगा इनकी कास्ट कम हो गई और इसके बाद क्या हुआ यह अद्धियोगी करण के दौर से गुजले कहीं न कहीं है भारती अर्थ फिवस्ता का पश्योफ्तों की तर्म है दोस्तों यह क्या था इंगलायंड में राज आन्ट के लिए राज नदुन होता था कि व्याय करता था जो भी वे करता था, वो सुल्क क्या कहलाता था, ग्रिव शुल्क कहलाता था, क्या कहलाता था, दोस्तों, ग्रिव शुल्क कहलाता था, इस ग्रिव शुल्क में क्या-क्या शामिल था, इस ग्रिव शुल्क में कौन-कौन सी मत सामिल थी दोस्तों, भारत में भारत का जो है सारजनिक रिड जो भी रिड लिए जाता था भारती सारजनिक रिड शामिल था एक चीज रेलों पर लगाई गए पूजी पर दिया व्याज उन्होंने रेल की व्योश था तो दी लेकिन रेल की व्योस्था कि जो पूजी लगाई थे इंवेस्टमेंट किया था उसका जो ब्याज था वो भी जो है इसी भारत सरकार से वसूलते थे रेलों पर लगाई गई पूजी का ब्याज पूजी का ब्याज भारत को दी गई सैनिक और अन्य सामगरी की लागत भारत को दी गई जो भी सैनिक विवस्था थी उसकी भी जो है लागत वो यहीं के ग्रिशुल से वसूलते थे सैनिक विवस्था और अन्य सामगरी की लागर ओके ठीक हैं और क्या भारत के कारह जो शुल्क देना पड़ता था इंगलाइंड में जो नागरिक और सैनिक सुल्क देना पड़ता था वो भी इसी में शामिल था मतलब ये सारी चीजें कहां से आती थी ग्रिशुल्क से आती थी अब यूरोपी अफसरों को जो यूरोपी अफसरों को पेंशन मिलती थी दोस्तों यूरोपी अफसरों को जो भगते मिलते थे इलाउंस मिलते थे पेंशन मिलती थी वो किस से दी जाती थी यही ग्रिशुल्क से दी जाती थी ग्रेकल का मतलब किया क्ला राज सचें के तरब से उभिय क्या होता था उर यह तो इसमसी में कि टीक है यह ता रिचीज इंडी मिंञें सुल्क क्या है चलिए एक चीज हो गई ऐज방 कि इस शब्द था धार उस्तूं imperial preference क्या था? एक शब्ध था, एक टर्म है दोस्तों imperial preference imperial preference यह है क्या दोस्तों? देखिए भारत से जो निर्यात था उसके लिए वो क्या करते थे? हतोत साहित करते थे भारत से जो चीज़ें export होती थी, किस चीज़ के लिए? यहां से जो चीज़े export होती थी, उस पर British क्या करते थे? बहुत ही जो है सुल्क लगाते थे, हतोत साहित करने के लिए लेकिन अपनी चीज़ें जब वो तैयार माल यहां लेके आते थे उसको सुल्क जो है एकदम नाम मात रखते थे, ताकि वो यहां के मार्केट में आसानी से आ सके और खब सके, ठीक है? यह देखिए इसलिए क्या होता था? imperial preference क्या था? यह जो है एक तरह की wishes, रियायते थी wishes, रियायते या छूट या छूट किस चीज़ पर? किस चीज़ पर छूट थी? भारत में ब्रिटीस आयातो पर भारत में ब्रिटीस आयातो पर भारत में जो प्रिटीस आयात था उस पर जो है क्या थी यह छूट थी? जिसको हम क्या करते थे? imperial preference ठीक है, अपने लिए नोट छूट की रस्ता खुद ही बना के अखी थी चलिए, यह हो गया, इसमें जो है सूल्क बिल्कुल नहीं लगता था या बहुत ही नामात्र का लगता था क्या लगता था? नामात्र का सूल्क नामात्र का सूल्क या बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, क्लियर हुआ, चलिये, यह हो गया इंपिरियल प्रिफरेंस, अब दोस्तों यह जो उपनी वेस्वाद व्योस्था रही, और यह जो इनकी नीतिया थी, इसका भारती कृष्षी पे क्या फरड़ पड़ा है, अब हम कृष्षी पे लग क्रिशी पर प्रभाव, क्रिशी पर क्या प्रभाव पड़ा इनकी नीतियों का, क्रिशी पर प्रभाव, भारती क्रिशी पर क्या फर्ग पड़ा, आईए देखते हैं, देखें दोस्तों, भारत की जो अर्थव्योस्था थी, कैसी अर्थव्योस्था थी, भारत की अर्थ व्यवस्था आर्थ व्यवस्था भारती अर्थ व्यवस्था कैसी थी क्रिसी जन्य अर्थ व्यवस्था थी क्लियर हुआ अब यह जो है कप थी अपनिवेशिक काल के पूर्व अपनिवेशिक काल के पूर्व तो यह क्या था आपणिवेशिक कालके पूर अब उसके बाद इस कृजिच जन्न वियस्था को अंग्रेजों ने क्या किया? जो है, मतलब अपने हिसाब से मौडिफाई कर दिया अपनिवेशिक अर्थिव्यस्था में बदल के ठीक है जो पहले कृकि भर्शी जनन्रत वोस्ता थी इसको अंग्रिविजोंने क्या किया अपने हिसाब से अपने फायदे के लिए नई नही ने की लागू कि इन्होने इसको मौडिफाई कर दिया कैसे किया इसकोम हम देखेंगे ठीख है इन्होंने क्या किया घूराजस्त के नये-णय तरीके खोजें बुराजस्त के लिए उटमने क्या किया दोस्तों इसके निर्धारण के लिए और संगृहँर के लिए है नयनय तरीके इजाद कियी रहост तरीके इजाद किया जिससे उन्हें फाइदा हो ठीक है उन्होंने कुछ ऐसी व्यूस्था का जिससे उन्हें फाइदा हो भारती अर्थ व्यूस्था या क्रिसी व्यूस्था टूबे मरे इससे कोई फरक नहीं पढ़ता हुए चलिए वो क्या किये वो चीज हम लोग आगे द प्लासी युद्ध के बाद ये प्लासी युद्ध दोस्तों लेंड मार्क है ये चीज़ आप याद रखेगा इसके बाद क्या होता है बंगाल की दिवानी उन्हें मिल जाती है कमपनी को क्या मिल जाता है बंगाल की दिवानी प्राप्थ हो जाती है बंगाल की दिवानी जो हो जाती है दोस्तों तब क्या करता है उस समय कमपनी का जो गवर्नर करता है और होता है तो आप वारन हस्टींड्स वारन हेस्टींड्स क्या करता है दोस्तों कोन Unreal कारें, हैस्टिंग्स यह क्या करता है 1772 में , बंगाल में द्वयज सासन की व्युस्था को समाप्त कर देता है जो द्वैज सासन में उस्था होती है, इसको ये क्या करता है, समाप्त कर देता है, द्वैज शाशन विवस्था को समाप्त कर देता है, ठीक है, अब उसके बाद ये क्या करता है, एक नया फॉर्मिक सिस्टम लाता है, देखिए, बंगाल की दिवानी प्राथ होने के बाद क् हिस्टिंग 1770 में दुएच सासन को खत्म करता है बंगाल के और इसके बाद क्या होता है आईए देवते हैं कि इसके बाद क्या होता है ये व्योस्था सुरू करता है दोस्तों जिसका नाम क्या है इजारे दारी इजारे दारी इजारे दारी व्योस्था की सुरूआत करता है ठीक है ये भूराजस्व वसूली की एक व्योस्था होती है की व्योस्था मतलब उसमें इजारे दारी व्योस्था की सुरूआत की जो भूराजस्व वसूली की व्योस्था है संचेत में इसको समचे की में क्या होता था दोस्तों जो सबसे अधिक उंची बोली लगाता था सबसे उंची बोली सबसे उंची बोली लगाने वाले व्यक्ति को जमीन का मालिकाना हग दे दिया जाता था क्या किया जाता था जमीन का मालिकाना हग दे दिया जाता था इजारेकारी ब्योस्था में ये ब्योस्था थी ठीक है जो भी सबसे अथी कोची बोली लगाता था उसको जो है मालिकाना हग दे दिया जाता था अब क्या हुआ क्लाइव के समय रावट क्लाइव जब था दोस्तों रावट क्लाइव के समय क्या था भू राजस्तों जो था वार्शिक था भू राजस्तों का जो बंदो बस्त था बंदो बस्त था वो क्या था वार्शिक था मतलब वो हर साल जो है प्रतिवर्ज निर्धारित होता था अब इसको 5 वर्स इसके पांच वर्स किया 5 साल कश वर्स कर लिया इस आरेदारी में इसने क्या किया 5 साल जो है इसका समय कर दिया ठीक है स्थाई बंदोबस्त इसके बाद है उसमें हम देखेंगे भूराजस विवस्था का बंदोबस्त वारसी जो होता था क्लाइव के समय वो हिस्टिंग्स के समय क्या हुआ पांच साल पर होने लगा क्लियर हुआ इजारेदारी आपको समझवा गई दोस्तों अब देखिए जब उची बोली का मतलब क्या हुआ जिसके पास पूझी है वही उची बोली लगाएगा जो ठेकेदार होगा संपत्ति जिसके पास होगी तो यह क्या हुआ एक तरह से ठेके की विवस्था हो गई ठेके की विवस्था मतलब ठेके पर जिसने ले लिया अब वही खेती करवाएगा और लगान कंपनी को देगा अब जो ठेके पर वो ले लेगा दोस्तों तो जाहिए इसी बात है किसान का वो दोहन करेगा उनसे अथिक सथिक परिशम करवाएगा और कम से कम उनको जो है पैसा देगा इस तरह किशानों का बहुत ही सोषण हुआ और भुख्मरी के कगार पे आ गए इस व्योस्था से किशानों का बहुत बुरी तरह से सोषण हुआ और भुख्मरी की जो है कंडिशन में आ गए अब और जो है भुराजस को इस्टेबिस करने के लिए या व्योस्थित करने के लिए इसी समय दोस्तों अगर आपने पढ़ा है तो क्रम से आपने कारकाल में पढ़ा ही होगा कि इसी समय क्या हुआ का 1786 की बात है रेविन्यू बोर्ड का गठन हुआ ठीक है ताकि और चीजों को ब्योस्थित किया जासके भूराजस के बारे में और चीज़े ब्योस्थित कि जासके अधिक सधिक फायदा उठाने की टेक्निक को डिलन किया जासके बात समझ भाई बात क्लियर हुई चलिए द यह ब्रीटिच सासन का भार्ति व्योस्था पे क्या प्रभाव पढ़ रहा है वहां नकारातम की उनकारातम के संभल में किस तरह प्रभाव पढ़ता आपके दिमाग वंगा कि किस तरह नहोंने असर डाला अब करम में हम लोग एक इत चीज़ों को देख रहे हैं जैसे जार अगली क्लास में इस टॉपिक को कम्प्लीट कर देंगे, इरजारेदारी के साथ हम स्थाई बंदोबस्त भी देखेंगे, महालवारी भी देखेंगे, यहां से प्रस्न जरूर पूछता है परिक्षाओं में, मौडल हिस्ट्री से जो सवाल आते हैं, तो क्रिसी भूराजस्व के जो बंदोबस्त की वे उस्थाएं हैं, जहां से लगान की वे उस्थाएं, वहां से सवाल पूछा जाता है परिक्षाओं में, तो अगला टापिक और महत्पूर होगा, तो इन दो वीडियो में यह टापिक कम्प्लीट हो जाएगा, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही म मिलते हैं, अगले वीडियो में इस टापिक की बाकी चीज़ों के साथ, ठीक है दोस्तों, जाएगे